हेलो एवरीवन, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम छत्तीसगढ़ व्यापम hostel warden के अंतर्गत आने वाले कंप्यूटर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनके आंसर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, abuse messaging system to send unsolicited is. अवांछित संदेश भेजने के लिए मैसेजिंग सिस्टम का दुरुपयोग क्या है? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, A spam, B phishing, C malware और डी फायरवॉल। सही आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर ए स्पैम। जो भी अवांछित मैसेज आते हैं आपके जीमेल पे, ईमेल आईडी पे, वो क्या कहलाते हैं? स्पैम कहलाते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Dot matrix, inkjet and laser all are all types of which computer peripherals. जो डॉट मैट्रिक्स, इंकजेट और लेजर जो प्रिंटर के प्रकार, कंप्यूटर जो प्रकार होते हैं, वो कंप्यूटर के किस प्रकार के पेरिफेरल डिवाइस के अंतर्गत आते हैं? तो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, A printer, B software, C monitor और डी कीबोर्ड। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए प्रिंटर। जो डॉट मैट्रिक्स है, इंकजेट है और लेजर है, ये प्रिंटर के अंतर्गत आते हैं। देखिए यहाँ पे प्रिंटर के कुछ टाइप्स दिखाई दे रहे हैं। टाइप्स ऑफ प्रिंटर देख सकते हैं आप। प्रिंटर को कितने भागों में विभाजित किया जाता है, किया गया है। पहला तो होता है इम्पैक्ट प्रिंटर और दूसरा होता है non impact printer. Impact printer में जो जब प्रिंटिंग करते हैं तो जो प्रिंटिंग पेपर होता है और प्रिंटिंग हेड होता है वो डायरेक्ट कांटेक्ट में आते हैं, इस प्रकार से प्रिंटिंग होती है। जबकि नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में पेज का जो प्रिंटिंग पेज है और प्रिंटिंग हेड है ये डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आते हैं। चलिए देखते हैं इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत क्या-क्या आता है। तो दो प्रकार होते हैं, एक कैरेक्टर प्रिंटर होता है और दूसरा लाइन प्रिंटर होता है। कैरेक्टर प्रिंटर के अंतर्गत होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और डेजी व्हील प्रिंटर, जबकि लाइन प्रिंटर के अंदर होगा ड्रम प्रिंटर, चेन प्रिंटर और बैंड प्रिंटर। इस प्रकार के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं कि इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत क्या-क्या आते हैं। तो ये आपको नाम ध्यान रखने हैं, dot matrix, daisy wheel, drum, chain और बैंड प्रिंटर। ये पांच प्रकार के प्रिंटर है जो इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत आते हैं। और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत आते हैं इंकजेट प्रिंटर, लेजर प्रिंटर और थर्मल प्रिंटर। सबसे ज्यादा जो पॉपुलर प्रिंटर है वो है लेजर प्रिंटर। लेजर प्रिंटर ये आप लोगों को हर जगह देखने को मिल जाएगा। कहीं पे भी आप ऑफिस में जाते हैं, स्कूल कॉलेज में जाएंगे, कि अगर आप घर पे भी कोई प्रिंटर यूज कर रहे हैं तो आप लोग जो यूज करते हैं वो प्रिंटर कहलाता है लेजर प्रिंटर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
Which keys are present on the top row of the keyboard? Keyboard के जो सबसे टॉप रो पर जो कीज मौजूद होती हैं वो कौन सी की कहलाती हैं? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं इसमें, न्यूमेरिक, फंक्शन, नेविगेशन या टाइपराइटर। तो जो सबसे ऊपर वाली कीबोर्ड में कीज होती हैं वो कहलाती हैं फंक्शन की। इसका सही आंसर होगा option number B, function key. देखिए इस पे कीबोर्ड की आपको एक संरचना दिखाई दे रही है। सबसे ऊपर ये F1, F2 से F1 से लेके जो F12 तक की की कहलाती हैं, होती हैं, ये आपकी फंक्शन की कहलाती हैं। ये सबसे ऊपर वाली रो में होती हैं। इसके बाद जो नंबर वाली की होती हैं, जिस उसके जस्ट नीचे वन से लेके ज़ीरो तक, तो वो और ए बी सी डी वाली जो की होती है ए टू जेड, ये अल्फा न्यूमेरिक की के अंतर्गत आती हैं। मतलब ए टू जेड अल्फाबेट्स होते हैं और one two zero to nine numeric numbers होते हैं। इसके बाद जो आ, इसके अलावा ऑल्ट, कंट्रोल, होम, ये सारी जो की कहलाती है, शिफ्ट की, ये कंट्रोल की कहलाती है, इनको हम मॉडिफायर की भी कहते हैं। और यहाँ पे आपको एक और न्यूमेरिक कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा जिसमें ज़ीरो से नाइन तक के नंबर्स होंगे, तो ये आपके न्यूमेरिक की कहलाते हैं। और जो एरो वाली कीज होती है वो नेविगेशन की के अंतर्गत आती हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Which of the following allows a computer to transfer data using a telephone line? निम्नलिखित में से कौन से क्या कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन का उपयोग करके डेटा ट्रांसफर करने की परमिशन देता है? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, A CPU, B keyboard, C modem और डी प्रिंटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C modem. Modem क्या करता है, अगर आपको कंप्यूटर का यूज करके डेटा एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करना है तो मॉडेम जो होता है वो फोन लाइन का उपयोग करके कंप्यूटर से जुड़ा होता है और इसी से आप इंटरनेट ऑन कर सकते हैं अपने कंप्यूटर में, जो भी ब्रॉडबैंड कनेक्शन होते हैं वो ऑन करके डेटा को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर कर सकते हैं। मॉडेम का फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। A fill in the blank is a software program used to view web pages. इनमें से क्या एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जिनका यूज वेब पेजेस को देखने के लिए किया जाता है? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, A site, B link, C host और डी ब्राउजर। तो इसका सही आंसर होगा option number D browser. Browser एक एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है जो आपके कंप्यूटर में आप उसे इंस्टॉल कर लेते हैं और उसी का यूज करके, ब्राउजर का यूज करके ही आप इंटरनेट में कोई भी चीज़ सर्च कर पाएंगे। आ, कुछ भी आपको वेब पेज देखना है, कोई वेबसाइट देखना है तो आप ब्राउजर का ही उपयोग, उपयोग करके ये सारी चीज़ें देख पाएंगे।
अगला प्रश्न है, which of the following is not an output device? निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, प्लॉटर, प्रिंटर, मॉनिटर और टच स्क्रीन। तो देखिए प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर जो है ये तो आउटपुट डिवाइस के अंतर्गत आती हैं, ठीक है, आउटपुट डिवाइसेस है ये। अब आपके पास जो ऑप्शन बचा है वो है option number D, touch screen. तो जो टच स्क्रीन है वो एक प्रकार की इनपुट डिवाइस है। जैसे आप लोग मोबाइल में यूज करते हैं ना, कोई भी डेटा एंटर करने के लिए आप टच स्क्रीन का यूज करते हैं, बटन्स को टच करते हैं और डेटा को इंसर्ट कराते हैं। तो टच स्क्रीन एक प्रकार के इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, which of the following is the another name for secondary memory? निम्नलिखित में से क्या सेकेंडरी मेमोरी का दूसरा नाम है? देखिए दो प्रकार की मेमोरी होती है, एक होती है मेन मेमोरी जिसको प्राइमरी मेमोरी भी कहते हैं, और दूसरी होती है सेकेंडरी मेमोरी। तो उसका दूसरा नाम क्या है? तो देखिए सेकेंडरी मेमोरी को एक तो हम परमानेंट मेमोरी या एक्सटर्नल मेमोरी भी कहते हैं। इसके अलावा सेकेंडरी मेमोरी का एक और नाम है जो कि है option number A auxiliary memory. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A auxiliary memory. अगला प्रश्न देखते हैं, which of these is not an example of an input device? निम्नलिखित में से क्या इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल नहीं है? चार ऑप्शंस इसमें दिए हुए हैं, जॉयस्टिक, कीबोर्ड, हार्ड ड्राइव और स्कैनर। तो देखिए जॉयस्टिक जो होती है वो तो इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड भी इनपुट डिवाइस है और स्कैनर का यूज करके भी आप कंप्यूटर में इनपुट भेज सकते हैं। तो ये तो तीनों इनपुट डिवाइस के अंतर्गत आ गई। जो हार्ड ड्राइव है ऑप्शन नंबर सी, ये किस प्रकार की डिवाइस है? ये एक प्रकार की स्टोरेज डिवाइस या मेमोरी यूनिट हम उसको बोल सकते हैं, मेमोरी बोल सकते हैं, डेटा को स्टोर करने के लिए यूज की जाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C hard drive, ये स्टोरेज डिवाइस के अंतर्गत आती है, ठीक है। अगला प्रश्न है, virus is the word of which language? जो वायरस शब्द है वो किस भाषा का शब्द शब्द है? चार ऑप्शंस इसमें दिए हुए हैं, इसका सही आंसर होगा option number A Latin. Latin भाषा का शब्द है वायरस। इससे जुड़े कुछ और जो पॉइंट पॉइंट्स है वो हम देखेंगे, चलिए देखते हैं। कंप्यूटर वायरस क्या होता है? तो a computer virus is a type of malicious software और malware that spreads between computers and causes damage to data and software. मतलब कंप्यूटर वायरस एक प्रकार का मैलिशियस सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर के बीच में फैलता है और डेटा और सॉफ्टवेयर को क्या कर सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है।
जैसे नॉर्मली वायरस होते हैं, फीवर वाले वायरस होते हैं, सर्दी वाले, तो वो क्या करते हैं, इंसान के अंदर, एक इंसान से दूसरे इंसान के अंदर आ जाते हैं। जब कोई हाथ मिलाता है, बातचीत करते हैं, आसपास रहते हैं, तो वो वायरस आके फैल जाते हैं। उसी प्रकार से कंप्यूटर के वायरस होते हैं। अगर आपने कोई भी ऐसी साइट है, वेबसाइट है जहाँ से सॉफ्टवेयर को डाउनलोड किया, जो मतलब जो ट्रस्टेड साइट नहीं है, वहाँ से अगर आप सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लेते हैं, या फिर आप किसी दूसरे कंप्यूटर का पेन ड्राइव जिसमें वायरस पहले से है, उससे पेन ड्राइव में कोई डेटा लेके अपने कंप्यूटर में ट्रांसफर करते हैं, तो भी वो वाले वायरस पेन ड्राइव में आते हैं और पेन ड्राइव से आपके कंप्यूटर में आ जाते हैं। तो कई ऐसे जगह है, कई आ, इसके सोर्स हैं जहाँ से वायरस आपके कंप्यूटर में आ सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है जो full form of virus. Virus का फुल फॉर्म, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फुल फॉर्म क्या हो सकता है वायरस का। तो वायरस का फुल फॉर्म होता है vital information resources under siege. ठीक है, कुछ वायरस के नेम हैं, सम वायरस नेम, तो ये आपको नाम देख सकते हैं, Morris worm, MyDoom, Stuxnet, CryptoLocker, Tinba, SQL Slammer, Storm worm, ETC। ये सारे वायरस के नाम हैं। ये भी एग्जाम्पल हैं जो क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं कि निम्नलिखित में से क्या वायरस का नाम है या क्या वायरस का नाम नहीं है। तो ये कुछ वायरस से रिलेटेड पॉइंट हो गए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Which key will launch the start button? Start button को लॉन्च करने के लिए हम कौन सी शॉर्टकट की का यूज करेंगे? तो चार ऑप्शंस इसमें दिए हुए हैं, E S C, shift, shortcut और विंडोज। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विंडोज की। विंडोज की जो होती है आपको देखने को ऐसे मिलेगी कि इस प्रकार से एक की बनी हुई होती है कीबोर्ड में। ये सबसे नीचे की तरफ जहाँ स्पेस बार होता है उसके आसपास ही, उसके बाजू में ही ऑल्ट के आसपास बनी हुई होती है। तो ये वाली की को जब आप प्रेस करेंगे तो जो स्टार्ट मेन्यू है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Unix is written in which language? जो यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है वो किस लैंग्वेज में, किस भाषा में लिखा गया है? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, C, C plus plus, C sharp, dot net. तो किस पे लिखा हुआ है? इसका सही आंसर होगा option number A, C language में जो है यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को डिजाइन किया गया, लिखा गया, मतलब जो भी कोडिंग की गई वो सी लैंग्वेज में की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं। What type of device is digital camera? Digital camera जो है वो किस प्रकार की डिवाइस है? चार ऑप्शंस हैं, A input device, B output device, C software या डी स्टोरेज। तो इसका सही आंसर होगा option number A, input device. Camera क्या है? एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है। इससे आप क्या कर सकते हैं, पिक्चर को कैप्चर करके या वीडियो बना के, वीडियो क्रिएट कैप्चर करके कंप्यूटर के अंदर स्टोर करा सकते हैं। तो ये एक प्रकार की इनपुट डिवाइस हो गई।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Which is not executable file, निम्नलिखित में से कौन सी फाइल है जो एग्जीक्यूट नहीं हो सकती है? चार ऑप्शंस हैं, dot T X T, dot E X E, dot com, dot bat. तो इसका सही आंसर होगा option number A, dot T X T. Dot T X T file जो है एग्जीक्यूट नहीं होती है, लेकिन अगर आप नोट नोटपैड में कोई भी डॉक्यू कुछ भी बना रहे हैं, कोई भी फाइल बना रहे हैं, तो उसका एक्सटेंशन क्या होता है? नोटपैड का एक्सटेंशन होता है डॉट टी एक्स टी, मतलब जो डॉक्यूमेंट टाइप की फाइल होगी, टेक्स्ट फाइल होगी, उसका एक्सटेंशन डॉट टी एक्स टी होता है और ये एग्जीक्यूटेबल फाइल नहीं होती। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Which of the following command is used to close the active window? जो एक्टिव विंडो है उसको क्लोज करने के लिए शॉर्टकट की क्या होगी? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, alt plus F four, alt plus control plus F five, alt plus F six या नन ऑफ द अबव. तो इसका सही आंसर होगा option number A, alt plus F four. इसका यूज है जो एक्टिव फाइल को क्लोज करने के साथ साथ अपने कंप्यूटर को शट डाउन करने के लिए भी यूज किया जाता है। तो अगर क्वेश्चन आता है कि कंप्यूटर को शट डाउन करने की शॉर्टकट की क्या है, तो भी आप ऑल्ट प्लस एफ फोर में टिक कर सकते हैं। और एक्टिव प्रोग्राम, एक्टिव विंडो को क्लोज करने की शॉर्टकट की क्या है, तो उसके लिए भी आप ऑल्ट प्लस एफ फोर प्रेस कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। T S L is an example of which connection? D S L जो है वो किस कनेक्शन का एग्जाम्पल है? तो डी एस एल का फुल फॉर्म होता है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। ये है जो इसका किसका एग्जाम्पल है, तो इसके चार ऑप्शंस हैं, ब्रॉडबैंड, नेटवर्क, वायरलेस और स्लो। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ये ब्रॉडबैंड कनेक्शन का एग्जाम्पल है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ब्रॉडबैंड। अगला प्रश्न देखते हैं। A program is in execution of computer system is called. Computer system में जो एग्जीक्यूशन के लिए प्रोग्राम है उसे क्या कहा जाता है? चार ऑप्शंस हैं, ट्रैप, प्रोसेस, प्रोग्राम या नन ऑफ द अबव. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, प्रोसेस। जो भी प्रोग्राम एग्जीक्यूशन में होता है उसे हम क्या बोलते हैं कि वो प्रोसेस में है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। The device which is used to position the screen cursor is. Screen cursor को पोजीशन करने के लिए जिस डिवाइस का यूज करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा, इसके चार ऑप्शंस हैं, माउस, जॉयस्टिक, डेटा ग्लव या ए एंड सी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, माउस। जो आप सभी जानते हैं कि माउस का यूज करके आप क्या कर सकते हैं, कर्सर को स्क्रीन पे एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं। तो कर्सर को, कर्सर जो होता है उसको एक जगह से दूसरी जगह मतलब पोजीशन करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, माउस का यूज करते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, माउस।
अगला प्रश्न देखेंगे, What is the shortcut key for line break? Line को ब्रेक करने की शॉर्टकट की क्या है? मतलब अगर आप कोई आ, कुछ टाइप कर रहे हैं, फर्स्ट लाइन में आपने चार पांच वर्ड टाइप किए और आप चाहते हैं कि वो लाइन ब्रेक हो जाए, मतलब आप नई लाइन में आ जाए, तो उसकी शॉर्टकट की क्या होगी? ऑप्शंस है control plus enter, space plus enter, shift plus enter या ऑल्ट प्लस एंटर। तो इसका सही आंसर होगा option number C, shift plus enter. अगला प्रश्न देखेंगे, Who invented difference engine and analytical engine? Difference engine और एनालिटिकल इंजन को किसने आविष्कार किया, किसने किया? ऑप्शंस हैं Vint Cerf, Charles Babbage, Mark Zuckerberg या नन ऑफ द अबव। तो इसका सही आंसर होगा option number B, Charles Babbage, जिसे क्या कहा जाता है? Father of computer. एक ऐसा क्वेश्चन भी आ जाता है कि कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है, तो इसका सही आंसर होगा option number B, Charles Babbage. या फिर पूछा जाए डिफरेंस इंजन या एनालिटिकल इंजन का आविष्कार किसने किया, तो उसका आंसर भी होगा चार्ल्स बैबेज। अगला प्रश्न है, What type of storage device is USB? USB किस प्रकार की स्टोरेज डिवाइस है? तो इसका सही आंसर होगा option number B, secondary storage device. जैसे आप लोग पेन ड्राइव है वो भी यूएसबी में कनेक्ट होती है, या एक्सटर्नल हार्ड डिस्क है, तो ये जितनी भी चीजें आप यूएसबी के थ्रू कनेक्ट करते हैं तो वो क्या कहलाती है? सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस कहलाती है। अगला प्रश्न देखेंगे, Linux launched its operating system in the year. जो लिनक्स है उसने अपना ऑपरेटिंग सिस्टम किस सन में लॉन्च किया? 1980, 1989, 1990 या 1991? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 1991। जो लाइनक्स है, लिनक्स है वो एक प्रकार का ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। इसके जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है वो उसको आप फ्री में डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी पेमेंट, कोई भी चार्जेस नहीं देने होते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, Which of the following is not a type of malware? निम्नलिखित में से कौन सा मेलवेयर का एक प्रकार नहीं है? A virus, B trojan, C firewall या डी वॉर्म। तो इसका सही आंसर होगा option number C, firewall. Firewall क्या करता है? आ, आपके जो कंप्यूटर में जो भी आप बाहरी एक्सटर्नल साइड से जो भी वायरस आते हैं तो वो उनको रोकने का काम करता है, उनको पता करके वहीं रोक देता है, आपके कंप्यूटर तक वो आने नहीं देता। तो ये मेलवेयर के अंतर्गत नहीं आता, जबकि वायरस तो कंप्यूटर में आके कंप्यूटर सिस्टम फाइल्स को करप्ट कर देता है। ट्रोजन भी एक प्रकार का, ट्रोजन हॉर्स जो है वो भी एक प्रकार का वायरस ही है, और वॉर्म भी एक प्रकार का वायरस है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, फायरवॉल।
अगला प्रश्न देखेंगे, Which of the following is not an example of operating system? निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल नहीं है? A Windows, B Linux, C Android और डी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। तो इसका सही आंसर होगा option number D Microsoft Office. अगला प्रश्न देखेंगे, इसके बारे में और देख लेते हैं हम कि क्या क्या चीजें हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत आता है विंडोज, लिनक्स आता है, फेडोरा आता है, फ्री बीएसडी आता है, सोलेरिस आता है, एंड्रॉइड आता है, MS DOS, Mac operating system, Ubuntu. तो ये सारे जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल हैं, जबकि एमएस ऑफिस है जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वो ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल नहीं है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। In which topology each device is connected to a central hub? किस टोपोलॉजी में प्रत्येक डिवाइस एक केंद्रीय हब से जुड़ा हुआ होता है? A bus, B star, C ring या डी मैश। तो इसका सही आंसर होगा option number B star topology. चलिए हम सभी टोपोलॉजी के बारे में देखते हैं। पहला है बस टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी में एक सिंगल कनेक्शन होता है, सिंगल केबल होती है और उसी केबल के थ्रू जितने भी नोड्स हैं, मतलब जितने भी कंप्यूटर हैं, वो जुड़े हुए होते हैं एक सिंगल केबल के थ्रू ही। ठीक है, अगला है रिंग टोपोलॉजी। रिंग के नाम से ही समझ में आ रहा है रिंग कैसी होती है, बिल्कुल ऐसी गोल होती है रिंग के फॉर्म में। तो रिंग टोपोलॉजी में यही जो बस है इसे रिंग के फॉर्म में बना दिया जाता है और उसी रिंग में, मतलब उसी लाइन में, बैकबोन में सारे कंप्यूटर्स एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं। अगला है ट्री टोपोलॉजी। ट्री मतलब क्या होता है, पेड़ होता है। पेड़ में जिस प्रकार से शाखाएं निकली होती हैं उसी प्रकार से ट्री टोपोलॉजी में भी होता है। एक नोड से कई सारे नोड्स जुड़े हुए होते हैं, फिर उस नोड से भी और दूसरे नोड्स क्या होते हैं आपस में जुड़े हुए होते हैं। तो ये एक ट्री जैसा स्ट्रक्चर बनाती है, इसलिए इसे ट्री टोपोलॉजी कहा जाता है। अगली टोपोलॉजी है स्टार टोपोलॉजी। स्टार टोपोलॉजी मतलब कि जैसे स्टार होता है उसी प्रकार से होता है, एक सेंट्रल इसमें हब होता है जिससे क्या होते हैं सारे डिवाइसेस, सारे जितने भी कंप्यूटर वो जुड़े हुए होते हैं। अगर ये हब ही फे, फेल हो गया तो जितने भी कंप्यूटर है, अगर ये हब फेल, फेल हो जाता है तो जितने भी कंप्यूटर है वो सारे काम करना बंद कर देंगे, क्योंकि डेटा का ट्रांसमिशन कैसा होता है, हब के थ्रू ही होता है। पहले वो कंप्यूटर हब से कांटेक्ट करता है, हब को जो भी डेटा है ट्रांसमिट करता है, फिर हब से वो डेटा दूसरे कंप्यूटर की तरफ जाता है। लेकिन अगर यही फेल हो गया तो सारे कंप्यूटर काम करना बंद कर देंगे। और एक और टोपोलॉजी है मैश टोपोलॉजी। तो मैश टोपोलॉजी में क्या होता है, जितने भी कंप्यूटर हैं, जितने भी नोड हैं, वो डायरेक्टली एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए होते हैं। तो ये टोपोलॉजी का टाइप्स टोपोलॉजी के सारे थे जो मैंने एक्सप्लेन किए हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, Which of the following is a type of computer memory that is volatile? निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर मेमोरी का प्रकार है जो अस्थिर है? वोलेटाइल मतलब अस्थिर। चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, रोम, रैम, कैश और एसएसडी। तो इसका सही आंसर होगा option number B RAM. RAM का फुल फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। अगला प्रश्न है, who is credited with inventing the world wide web? W W W का फुल फॉर्म होता है world wide web. World wide web का आविष्कार करने का श्रेय किसे जाता है? ऑप्शंस हैं Bill Gates, Tim Berners Lee, Steve Job या मार्क जुकरबर्ग। तो इसका सही आंसर होगा option number B Tim Berners Lee. Next question, what is the file extension of a Microsoft Excel spreadsheet? Microsoft Excel spreadsheet का जो फाइल एक्सटेंशन है वो क्या होता है? तो इसका सही आंसर होगा option number C dot X L S X. सारे जो भी है सारे ऑप्शंस के मैं बता देती हूँ। डॉट डी ओ सी एस जो होता है वो वर्ड फाइल का एक्सटेंशन होता है। डॉट पी डी एफ होता है वो किसी भी प्रकार की पी डी एफ फाइल का एक्सटेंशन होता है। Dot dot X L S X होता है वो स्प्रेडशीट फाइल का एक्सटेंशन होता है। और जो डॉट पी पी टी एक्स है वो प्रेजेंटेशन फाइल, जो भी पी पी टी हम क्रिएट करते हैं उसका एक्सटेंशन होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, which of the following is a web browser? निम्नलिखित में से क्या वेब ब्राउजर है? चार ऑप्शंस हैं, विंडोज, क्रोम, लिनक्स और एंड्रॉइड। तो देखिए विंडोज तो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत आता है, लिनक्स भी ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत आता है और एंड्रॉइड भी ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत आता है। तो ये तीन तो वेब ब्राउजर नहीं होंगे। इसका सही आंसर होगा option number B Chrome. Chrome एक प्रकार का वेब ब्राउजर है। ये देख सकते हैं कि कौन-कौन से वेब ब्राउजर हैं। पहला है एक सफारी वेब ब्राउजर, जो किसके द्वारा बनाया गया है, किसके द्वारा दिया गया है? एप्पल के द्वारा। कौन-कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम में चलता है वो? मैक ऑपरेटिंग सिस्टम और आईओएस ऑपरेटिंग सिस्टम में सफारी जो ब्राउजर है वो यूज किया जाता है। दूसरा है फायरफॉक्स, जो किसके द्वारा बनाया गया है? मोजिला के द्वारा। और ये कहाँ किसमें किसमें चलता है? मैक ओएस में चलेगा, एमएस विंडोज में चलेगा, लिनक्स में चलेगा और एंड्रॉयड में चलेगा। ये ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं। क्रोम है, क्रोम गूगल कंपनी के द्वारा बनाया गया है, गूगल कॉर्पोरेशन के द्वारा। ये किसमें किसमें वर्क करता है? मैक ओएस में, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज में, लिनक्स में, एंड्रॉयड में और क्रोम ऑपरेटिंग सिस्टम में। फिर एज एज जो ब्राउजर है, नया आया हुआ है अभी, वो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा बनाया गया है। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने इसे डेवलप किया है। वो कहाँ कहाँ चलेगा? एमएस विंडोज में चलेगा, मैक ओएस में चलेगा, आईओएस में चलेगा और एंड्रॉयड में चलेगा।
फिर ओपेरा, ओपेरा मिनी जो सॉफ्टवेयर है वो किस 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 ऑपरेटिंग सिस्टम में यूज होगा? मैक ओएस में यूज होगा, एमएस विंडोज में यूज होगा, लिनक्स में यूज होगा और एंड्रॉइड में यूज होगा। तो ये तो कुछ ब्राउजर थे और किसने इसे बनाया, इन्वेंट किया है और किस किस सॉफ्टवेयर में किस किस ऑपरेटिंग सिस्टम में चलेगा, ये मैंने आपको बताया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Which programming language is used to create web pages? निम्नलिखित में से कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसका यूज करके हम वेब पेज क्रिएट कर सकते हैं? तो चार ऑप्शंस हैं, H T M L, Python, Java और सी प्लस प्लस। तो इसका सही आंसर होगा option number A, H T M L. H T M L का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज और ये एक प्रकार की मार्कअप लैंग्वेज होती है जो वेबसाइट और वेब पेजेस को डेवलप करने के लिए यूज की जाती है। अगला प्रश्न देखेंगे, what is what does H T M L stands for? H T M L का पूरा नाम क्या होगा? तो इसका सही आंसर होता है option number A, hyper text markup language. अगला प्रश्न देखेंगे, what does LAN stands for? LAN का फुल फॉर्म क्या होगा? तो इसका फुल फॉर्म होता है option number D, local area network. Local area network होता है लैन का फुल फॉर्म। अगला प्रश्न है, which file format is commonly used for compressing and archiving files? Files को आर्चिव जो संपीड़ित करते हैं, कंप्रेस करते हैं और स्टोर करते हैं, तो उसके लिए किस फाइल एक्सटेंशन का यूज किया जाता है? तो इसका चार ऑप्शंस हैं, पीडीएफ, जिप, टीएक्सटी या जेपीजी। तो इसका सही आंसर होगा option number B, zip file का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which web browser is developed by Microsoft? Microsoft द्वारा डेवलप किया गया वेब ब्राउजर क्या है? क्रोम, फायरफॉक्स, एज या सफारी? तो अभी कुछ देर पहले हमने देखा है कि जो एज होता है वो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा डेवलप किया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एज। ये देख सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा डेवलप किया गया है। अगला प्रश्न देखेंगे, What type of software is designed to detect and remove computer virus? Computer virus का पता लगाने और उसे रिमूव करने के लिए किस प्रकार के सॉफ्टवेयर को डिजाइन किया गया है? फायरवॉल, एंटीवायरस, ऑपरेटिंग सिस्टम या वेब ब्राउजर? तो इसका सही आंसर होगा option number B, antivirus. Antivirus एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो किसी भी कंप्यूटर में उपस्थित वायरस का पता लगाता है और उसे रिमूव करता है। तो सही आंसर हो जाएगा option number B, antivirus. Next question देखेंगे, What is the primary function of the CPU in a computer? Computer में सीपीयू का प्राथमिक कार्य क्या है? स्टोरिंग डेटा मतलब डेटा स्टोर करना, प्रोसेसिंग डेटा मतलब डेटा प्रोसेस करना, डिस्प्लेइंग इमेजेस इमेज को डिस्प्ले करना, या connecting to connecting to the internet internet से जुड़ना। तो इसका सही आंसर होगा option number B processing data. CPU क्या करता है? डेटा को प्रोसेस करने का काम करता है। अगला प्रश्न है, What does the CTRL key stand for? CTRL कुंजी का क्या अर्थ होता है? की जो होती है सीटीआरएल उसको क्या बोलते हैं? Control, B cursor, C command या डी कैप्स। तो इसका सही आंसर होगा option number A control key. Control key को ही शॉर्ट में सीटीआरएल कहते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, Which key is used to toggle between upper case and lower case letters? कौन सी की है जिसका यूज अपर केस और लोअर केस लेटर्स के बीच में टॉगल करने के लिए किया जाता है? कैप्स लॉक का, नम लॉक का, स्क्रॉल लॉक का या इंसर्ट का? तो इसका सही आंसर होगा option number A caps lock. Caps lock की क्या करती है? अगर आपको कोई भी, अगर कैप्स लॉक आपने ऑन किया है तो कोई भी लेटर आप जो भी टाइप करेंगे तो वो कैपिटल लेटर्स में टाइप होगा, और अगर आपने उसे ऑफ कर दिया है तो जो भी है वो नॉर्मली स्मॉल लेटर्स में टाइप हो जाएगा। अगला प्रश्न है, Which key is commonly used to switch between open applications और विंडोज? ओपन एप्लीकेशंस के बीच में अगर दो या दो से ज्यादा एप्लीकेशंस ओपन है तो उनके बीच में स्विच करने के लिए हम कौन सी शॉर्टकट की का यूज करेंगे? A tab, B control plus tab, C Windows plus tab या डी ऑल्ट प्लस टैब। तो इसका सही आंसर होगा option number D alt plus tab. Next question है, Which key is commonly used to move the cursor to the beginning of a line? Cursor को किसी पंक्ति के आरंभ में, किसी भी लाइन की स्टार्टिंग में ले जाने के लिए हम किस शॉर्टकट की का यूज करेंगे? A home, B end, C page up और डी पेज डाउन। तो इसका सही आंसर होगा option number A home. Next question है, Which key is used to undo the last action in MS Word? MS Word में अंतिम जो कार्य है उसको पूर्ववत करने के लिए, मतलब अंडू करने के लिए हम किस शॉर्टकट की का यूज करेंगे? A control plus C, B control plus Z, C control plus V या डी कंट्रोल प्लस एक्स। तो इसका सही आंसर होगा option number B control plus Z. जबकि कंट्रोल प्लस सी का यूज हम किसी भी टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए करते हैं, कंट्रोल प्लस वी का हम पेस्ट करने के लिए और कंट्रोल प्लस एक्स का हम कट करने के लिए यूज करते हैं। अगला प्रश्न है, Which key is typically used to perform actions such as copy, cut and paste? Cut, copy और पेस्ट जैसी क्रियाओं को करने के लिए हम किस शॉर्टकट की का यूज करते हैं? मतलब कट कॉपी के लिए हम आ, वैसे तो हम सी, वी और एक्स का यूज करते हैं, लेकिन उनके साथ हम और कौन सी की का यूज करते हैं? चार ऑप्शंस हैं, A control, B alt, C shift और डी फंक्शन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कंट्रोल। इसके पहले वाले क्वेश्चन में भी देखा था control plus C, control plus V और कंट्रोल प्लस एक्स। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कंट्रोल। अगला प्रश्न है, ये ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the CTRL alt and shift keys are example of. Control, alt और शिफ्ट की जो है वो किसके एग्जाम्पल हैं? A modifier keys, B function keys, C navigation keys या डी न्यूमेरिक कीज। तो इसका सही आंसर होगा option number A modifier keys. अगला प्रश्न देखेंगे, ये देखिए यहाँ पे देख सकते हैं जो डार्क ग्रीन कलर में आपको दिखाई दे रही हैं, ये ये मॉडिफायर कीज कहलाती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, Which operating system is primarily designed for mobile devices? कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मुख्य रूप से मोबाइल डिवाइसेस के लिए डिजाइन किया गया है? चार ऑप्शंस हैं, A Windows, B Linux, C Mac OS या डी एंड्रॉइड। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी एंड्रॉइड। बोलते हैं ना एंड्रॉइड फोन है, मतलब मोबाइल के लिए किस एप्ली किस ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज किया गया है? एंड्रॉइड का। अगला प्रश्न है, Which operating system is developed by Apple? Apple company जो है उसके द्वारा डेवलप किया गया ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? <clears throat> ए है Windows, B Linux, C Mac OS या डी एंड्रॉइड। तो इसका सही आंसर होगा option number C Mac OS, जो अभी हमने कुछ देर पहले देखा। अगला प्रश्न है, Which device is used to produce hard copies of documents? कौन सी डिवाइस है जिस जो डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी प्रोवाइड करने के लिए यूज की जाती है? A printer, B projector, C monitor और डी स्कैनर। तो प्रोजेक्टर और मॉनिटर तो डेटा को डिस्प्ले करने के लिए यूज किया जाता है, स्कैनर डेटा को इनपुट कराने के लिए यूज किया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number A printer. Printer जो है वो सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में कन्वर्ट करने के लिए यूज होता है। अगला प्रश्न है, Which device produces high quality graphical output on large sheet of paper? कौन सा डिवाइस है जो कागज की बड़ी शीट पर उच्च गुणवत्ता वाला ग्राफिकल आउटपुट देता है? तो चार ऑप्शंस हैं, प्रिंटर, स्कैनर, प्लॉटर और मॉनिटर। तो इसका सही आंसर होगा option number C plotter. Plotter जो होता है वो बड़े बड़े हाई क्वालिटी के बैनर वगैरह प्रिंट करने के लिए यूज किया जाता है। अगला प्रश्न है, Which output device is used to produce sound? कौन सी आउटपुट डिवाइस का यूज साउंड को प्रोड्यूस करने के लिए किया जाता है? A printer, B speaker, C monitor और डी प्लॉटर। तो इसका सही आंसर होगा option number B speaker. Speaker का जो भी यूज होता है वो गाने सुनने के लिए, अगर आपने कोई वॉइस डेटा उसमें स्टोर करा है तो उसको हमें सुनने के लिए यूज किया जाता है। अगला प्रश्न है, Which memory is used to store BIOS? BIOS का फुल फॉर्म होता है basic input output system. Information मतलब कौन सी मेमोरी का यूज जो होता है वो बायोस की इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए किया जाता है। चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, A cache memory, B RAM, C ROM और डी हार्ड डिस्क ड्राइव। तो इसका सही आंसर होगा option number C ROM. ROM का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। अगला प्रश्न है, Which memory is used as a temporary storage location by CPU? CPU के द्वारा अस्थायी भंडारण मतलब टेम्परेरी स्टोरेज लोकेशन के रूप में किस मेमोरी का यूज किया जाता है? चार ऑप्शंस हैं, ROM, cache memory, hard disk drive या एसएसडी। तो इसका सही आंसर होगा option number B cache memory. Last question है इस वीडियो का, Which memory is non volatile? कौन सी मेमोरी है जो स्थिर है? वॉलेटाइल मतलब होता है आई, आई स्थिर और वॉलेटाइल नॉन वॉलेटाइल मतलब होता है स्थिर। तो चार ऑप्शंस इसमें दिए हुए हैं, A RAM, B cache memory, C ROM और डी वर्चुअल मेमोरी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी रोम, जिसका फुल फॉर्म क्या है? रीड ओनली मेमोरी। तो ये हमारे इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन था। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हुआ तो उसको लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।